आज की इस कहानी के माध्यम से जानते हैं कि मनुश्यों में ऐसी कौन सी आदतیں पाई जाती है जो उनके दिमाग को धीरे धीरे कमजोर करती है मित्रो दिमाग हमारे शरीर का महत्तुपूर्ण अंग है हमारे शरीर के अंदर होने वाली हर क्रियाएं मस्तिस्क से ही संचालित होती है किसी घटना पर हम कोई भी सुझाव देते हैं तो वह केवल और केवल मस्तिश्क के ही कारण हो पाता है अगर आप अपने किसी भी शरीर के हिसे या हाथ को मुमबद्धी की तरफ लेकर जाते हैं तो वहाँ आपके हिसे को जला देती है लेकिन इसका संदेश सबसे पहले मस्तिश्क तक पहुँचता है और तभी आप अपना हाथ जल्दी से हटा लेते हैं क्योंकि आपके मस्तिश्क में यह बात आजाती है कि अगर हाथ को मुमबद्धी के पास ज्यादा समय तक रखा तो हाथ जल जाएगा यदि व्यक्ति का मस्तिश्क ठीक से काम ना करे तो वह इस दुनिया में जीवन जीने के लायक भी नहीं रह सकेगा सभी जीविद प्राणियों में मस्तिश्क जन्म से होता है और इसका विकास उम्र के साथ होता रहता है लेकिन कई बार हमसे जीवन में कुछ ऐसी गलतियां या आदतें बन जाती है जो हमारे मस्तिश्क को कमजोर करती है और इन आदतों के लिए कोई और नहीं बलकि हम स्वयम जिम्मिदार होते है दोस्तों महात्मा बुद्ध की शिक्षा हर किसी के जीवन को नई दिशा दे सकती है एक समय की बात है महात्मा बुद्ध अपने कुछ शिश्यों के साथ यात्रा पर जा रहे थे चलते चलते वे एक जंगल के में पहुँचे और अंधिरा होने लगा महात्मा बुद्ध और उनके शिश्यों ने निर्णे लिया कि आज की रात वे यहीं पर बिताएंगे और कल सुबह होते ही आगे की यात्रा पर निकलेंगे उन सभी शिश्यों में से बुद्ध के एक परम शिश्य भी थे जो की कद में नाटे और बहुत भोले भाले थे सभी शिश्यों में से इस शिश्य की आदत बिलकुल अलग थी जहां सभी लोग साथ से आठ घंडे की नींद लेते थे यह महाशय केवल तीन घंडे ही सोते थे इनका मानना था कि जो लोग अधिक सोते हैं वह आलसी होते हैं महात्मा बुद्ध के इस शिश्य को भोजन करना बहुत अधिक पसंद था जब वे भोजन करने बैठते थे तो अन्य सभी शिश्यों के हिस्से का भी भोजन कर लेते थे इसी प्रकार उनकी कई ऐसी आदतें थी जो अन्य शिश्यों को परेशानी में डाल देती थी उस रात जब महात्मा बुद्ध और उनके शिश्यों ने जंगल के किनारे पर डेरा डाला तब दूर दूर तक पानी की कोई व्यवस्था नहीं दिख रही थी इस बार पानी खोज कर लाने की जिम्मेदारी बुद्ध के उन भोले भाले शिश्य को दी गई महाशय मटका लेकर पानी की खोज में निकल पड़ा उसका शरीर पहले से ठका हुआ था काफी सोच विजार करते करते और चलते चलते आखिरकार उसे तालाब दिख गया उसने तालाब से मटके में पानी भरा और पानी लेकर जैसे ही आगे बढ़ा वही पर चकर खाकर गिर पड़ा उधर महात्माबुध और उनके अन्यशिश्य उनकी प्रतीक्षा करते रहे जब प्रतीक्षा में पूरी रात बीट गई तब अगली सुभै महात्माबुध स्वयम अन्यशिश्यों के साथ अपने उस शिष्य की खोज में निकल गए जो रात से वापस नहीं लोटा था सभी लोग उसे खोचते हुए तालाब के पास पहुंचे और मूर्चित हुए शिष्य को होश में लाने का प्रयास किया जब वह शिष्य खोश में आया और महात्मा बुद्ध को अपने सामने देखा तो चौप गया उसे कुछ भी याद नहीं था कि वह तालाब के पास क्या कर रहा है उसके इस व्यवहार को देखकर अन्य सभी शिष्य उस पर हसने लगे और उसे मंद बुद्धी कहकर छिडाने लगे वह भोला भाला शिष्य वहीं पर रोने लगा और कहने लगे कि हाँ मैं मंद बुद्धी हूँ तब महात्मा बुद्ध ने सभी को शान्त कराया और अपने शिष्य को समझाते हुए बोले कि हम सभी ने देखा है तुम्हारी आदतें अन्य मनुश्यों से बिलकुल अलग है तुम बहुत कम सोते हो और बहुत अधिक खाते हो मैंने तुम्हारे अंदर एक नकारात्मक जीव को महसूस किया है जो तुम्हारे मस्तिस्क को दिन रात कमजोर कर रही है तब शिष्य और अधिक्तेज से रोने लगा और कहने लगे कि गुरुदेव अब आप भी मुझे मंद बुद्धी कह रहे हैं तब महात्मा बुद्ध ने कहा कि नहीं ऐसा नहीं है तुम एक होश्यार और बुद्धिमान मनुश्य हो किन्टु तुमने कुछ ऐसी आदतों को पाल रखा है जिसके कारण तुम्हारा मस्तिस्ख कमजोर हो रहा है तब शिष्य ने कहा कि हे गुरुदेव ऐसी कौन सी आदतیں हैं जिनसे मनुश्य का मस्तिस्ख कमजोर होता है तब महात्मा बुध्ध ने कहा कि आज मैं तुम्हें बताता हूँ कि ऐसी कौन सी आदत है जो मनुष्य के मस्तिस्क को कमजोर करती है मेरी बात को सभी लोग ध्यान से सुनना महात्मा बुध्ध ने बताना प्रारंब किया पहली आदत नींद के महत्ध को समझने में भूल करना कई ऐसे व्यक्ति होते हैं जो नींद को गंभीरता से नहीं लेते हैं उनका यह मानना होता है कि ज्यादा सोना समय की बरबादी होती है यदि वे कम सोएंगे तो अधिक कारे कर पाएंगे और अधिक सक्रिय रहेंगे जबकि यह सोचना बिल्कुल गलत है नींद हमारे शरीर की एक मुख्य आवश्यक्ता है दिन भर काम करने के बाद जब शरीर ठक जाता है तो उसे कम से कम 5-6 घंडे की नींद की आवश्यक्ता पड़ती है तब ही जाकर वह अगले दिन के लिए सक्रियता से तयार हो पाता है कम सोने वाले व्यक्तियों की मानसिक शमता भी कमजोर मानी जाती जाती है इसलिए मस्तिस्क को तरो ताजा और तेज रखना है तो रोज 5-7 घंटे जरूर सोए दूसरी आदर आवश्यक्ता से अधिक भोजन करना कई व्यक्ति ऐसा सोचते हैं कि एक ही जीवन मिला है इसलिए इसे खाने पीने और मौज करने में बिताना चाहिए और इसी सोच के कारण वह आवश्यक्ता से अधिक खाना खाने लगते हैं न तो उनके खाने में किसी प्रकार की कोई गुणवत्ता होती है और ना ही वह कभी खाने की मात्रा पर ध्यान देते हैं कई लोगों को लगता है कि अधिक खाने से शरीर को अधिक ताकत मिलती है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। अधिक खाने से शरीर में केवल केवल बीमारियां ही लगती हैं। कभी पाचन संबंधी बीमारी, तो कभी शरीर का मोटा अपा, यह सब कुछ खाने की गलत मात्रा और उसकी गुणवत्ता के कारण ही होता है। जब व्यक्ती का, शरीर बीमार रहेगा तो इसका असर मस्तिस्क पर भी होगा, इसलिए अपने मस्तिस्क को तेज रखने के लिए सही मात्रा में और सही गुणवत्ता वाला भोजन करना चाहिए। तीसरी और खास आदत, खुद को कार्य करने की मशीन समझना। इस संसार में कई ऐसे व्यक्ती हैं, जो दिन रात काम के पीछे भागते रहते हैं, और इस बीच ना तो वे अपने शरीर को आराम देते हैं, और ना ही कभी अपने परिवार को समय देते हैं। ऐसी आदतों से उनके जीवन में तनाव बढ़ जाता है, और एक दिन ऐसी ठकान हो जाती है, कि फिर वह पहले के जितना सक्रिय नहीं हो पाते हैं, इसलिए अगर आप भी खुद को कार्य करने की मशीन समझ रहे हैं, तो आप अपने शरीर को खराब करने के साथ साथ अपने और एक सामान्य जीवन जिए जितनी आवश्यक्ता है उतना ही कार्य करें, चौथी आदत बुरी आदतों की भरमार रखना, कई व्यक्तियों में आलस्य इतना अधिक होता है कि वह किसी भी काम को ठीक से नहीं कर पाते हैं, उनके शारीरिक और मानसिक शक्तियों में अक्सर क कमजोरी पाई जाती है और इस कमजोरी का मुख्य कारण होती है उनकी गलत आदतें काम को ठालना, आवश्यक्ता से अधिक सोचना बेकार की बातों पर चिंता करना, ये सभी दिमाग को कमजोर कर देने वाले लक्षन होते हैं, इसलिए यदि सही जीवन जीना है और दिमाग को तेज रखना है, तो सबसे पहले अपनी बुरी आदतों को खत्म करें। कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये आपके जीवन की प्रगत्री में बाधा बनती है, इससे आपके मानसिक स्वास्थ्य को हानी पहुचती है, आत्मविश्वास में कमी आती है, अपने दिमाग को तेज बनाए रखने के लिए खुद की बुराई कभी दूसरों के सामने नहीं करनी चाहिए, या स्वयम ही स्वयम की बुराई कभी नहीं करनी चाहिए, स्वयम को सकारात्मक बातें बोलनी चाहिए, ताकि दिमाग सही दिशा में कार्य कर सके, छटी आदत दिमाग में अतीत की नकारात्मक बातों को इकठा रखना, कई बार व्यक्ति के जीवन में कुछ ऐसी अप्रिय घटनाएं हो जाती हैं जिन्हें वह चाहकर भी नहीं भुला पाते हैं लेकिन एक सत्य यह भी है कि आप पीछे के समय में जाकर उस घटना को नहीं बदल सकते हैं वह समय तो बीथ चुका है और उसका जो भी प्रभाव आपके जीवन पर पढ़ने वाला था वह पढ़ चुका है तो फिर दिमाग में अतीत की यादों को रखना कूडा इकठा करने के समान ही होता है जब अधिक कूडा इकठा हो जाता है तो उसमें से बदबु आने लगती है और वह सड़ने लगते है दिमाग के साथ भी कुछ ऐसा ही है आप जितना अधिक पुरानी बातों को और नकारात्मक बातों को इकठा रखेंगे वह आपको उतना ही अधिक परेशान करेगी इसलिए जीवन में हमेशा आगे की ओर देखना चाहिए और पुरानी बातों से जितना जल्दी हो हो सके पीछा छुडाना चाहिए साथवी आदत दूसरों से अधिक उम्मीदें रखना संसार में एक से एक दयालू और सच्चे व्यक्ति हैं जिन्होंने सभी की सहायता की है किन्तु कई बार हम अपने आचरण के कारण दूसरों से भी आशायं लगा लेते हैं कि वह भी हमारी सहायता करेंगे और जब वह हमारी सहायता नहीं करते हैं तो हमें कश्ट पहुँचता है इस संसार में कोई किसी का नहीं है इसलिए दूसरों से आशाएं लगाना आज ही बंद कर दीजिए कोई आपकी अपेक्षाओं को पूर्ण नहीं करने वाला है यह आदत आपके दिमाग को कमजोर बनाती है यदि अपेक्षाएं करनी है तो स्वयम से अपेक्षा करो ताकि जीवन में कुछ बड़ा कर सको दूसरों से अपेक्षा तो केवल और केवल दुख ही देती है आठवी आदत बुरे लोगों का साथ नहीं छोड़ पाना हम सब अच्छी तरह से जानते हैं कि हमारे आस पास किस तरह के लोग रहते हैं और उनका हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पढ़ने वाला है जब कभी आपको लगे कि किसी का साथ आपको नुकसान पहुँचा रहा है या आपके जीवन को प्रभावित कर रहा है तो उसे वही पर समाप्त कर देना उचित होता है क्योंकि बुरे लोग आपको कष्ट और नकारात्मक्ता के अलावा कुछ नहीं देने वाले हैं ऐसे लोगों से दूरी बना कर ही जीवन में सफलता पाई जा सकती है किन्तु कई बार ऐसा होता है कि वह हमारे करीबी होते हैं और हम चाहा कर भी उनसे पीछा नहीं छुड़ा सकते भले ही हम उन्हें अपने जीवन से निकाल नहीं सकते लेकिन उनसे दूरी बना कर अवश्य रह सकते हैं बुरे लोग आपके दिमाग को प्रभावित करते हैं इसलिए दिमाग को सही रखने के लिए ऐसे लोगों के संपर्क में बिलकुल ना रहे नवी आदत स्वयम की गलतियों को अंदेखा करना कई बार व्यक्ति से यदि कोई गलती हो जाए तो वह उसे पूरी तरह से अंदेखा करते हैं और जिम्मिदारी लेने से बचते हैं जबकि यह आदत आपके जीवन को असफलता की ओर ले जाती है कभी भी यदि आपसे गलती हो जाए तो उसे पूरे मन से स्वीकार कर लेना चाहिए साथ ही क्षमा मांग लेनी चाहिए इस संसार में पश्चाताप से बड़ी कोई क्षमा नहीं होती है यदि गलती करने के बाद आपको सच्चे दिल से पश्चाताप है तो उसका पाप आपको कभी नहीं लगता जो व्यक्ती जिम्मिदारी लेने से डर लड़ते हैं वह दिमाग से कमजोर होते हैं जबकि सच्चाई के साथ सभी का सामना करने वाल अव्यक्ती अधिक हिम्मती और दिमाग से तेज होता है दस्वी आदत अपनी असफलताओं के लिए दूसरों को जिम्मेदार मानना सफलता और असफलता एक ही सिक्के की दो पहलू है दोनों ही परिस्तितियों में हमें स्वयम इस बात का आकलन करना चाहिए कि यह सफलता या असफलता हमारे जीवन की महद्धुपूर्ण घटना है और इसकी सारी जिम्मेदारी हमारी है कई बार यदि हम किसी काम में असफल हो जाते हैं तो हम उसके लिए अपने माता-पिता गुरु इत्यादी को जिम्मेदार मानने लगते हैं यह आदतें आपके दिमाग से कमजोर बनाती हैं कभी भी अपनी असफलता के लिए दूसरों को जिम्मेदार नहीं बनाना चाहिए बलकि स्वयम की मेहनत पर विश्वास रखना चाहिए इस प्रकार बुद्ध ने उस व्यक्ति को ऐसी आदतें बताई जो उसके दिमाग को दिन रात कमजोर कर रही थी उस व्यक्ति ने सच्चे मन से बुद्ध को को बताया कि हाँ यह सब उसकी आदतें हैं और वह अपनी इन गलत आदतों के लिए स्वयम को जिम्मेदार मानता है साथ ही वह बादा करता है कि वह इन सभी गलत आदतों से छुटकारा पाने के लिए पूरा प्रयास करेगा